नमासकार दोस्तों, क्या हमारा देश तानाशाही की ओर गिरता जा रहा है? एक महीने पहले ये सवाल जब मैंने आप लोगों से पूछा था, साहिर सी बात है, बहुत से लोगों को शौकिंग लगा था लेकिन किसी भी सच्चे देश भक्त के लिए, जो सही माईनों में देश की परवा करता है, उसके लिए सवाल बहुत जरूरी है कुछ लोगों को डाउट हुआ था कि क्या सही में ऐसा हो रहा है या नहीं हो रहा, लेकिन पिछले एक महीने में जो कुछ हुआ है देश में, उसे देखकर तो यकीनन आपकी आँखे खुल जानी चाहिए दिल्ली के चीफ मिनिस्टर अर्विंद केजरिवाल को बिना मनी ट्रेल और बिना कन्विक्शन की अरेश्ट कर लिया गया तीन में से दो इलेक्शन कमिशनर्स को प्रधार मंत्री मोधी की मर्जी गैनुसार अपोइंट किया गया इलेक्टोरल बॉंड्स एतिहास के सबसे बड़े घोटाले की ख़बरों को टीवी चैनलों से और अखबारों से गायब कर दिया गया देश की सबसे बड़ी ओपोजिशन पार्टी कॉंग्रेस कह रही है कि उनके बैंक अकाउंट्स को फ्रीज किया जा चुका है वो कैमपेन नहीं कर पा रहे हैं सालों पुराने केसिस को लेकर इलेक्शन से एकदम पहले इंकम टैक्स डिपार्टमेंट ने इन पर सत्रा सो करोड का फाइन लगा दिया रिपोर्ट किया जा रहा है कि कॉम्मिनिस्ट पार्टी पर भी 11 करोड का फाइन लगा दिया देश भर से ख़बरे आ रहे हैं कि कैसे ओपोदिशन के कैंडिडेट्स डिकलेर होते ही उन पर E.D. और I.T. के नोटिर्स आ जा रहे हैं और कॉंग्रेस का तो ये तक कहना है कि उन्हें अखबारों में पेड एडविटिस्मेंट्स छापने तक नहीं दिया जा रहा इसको छपवाने के लिए हमने नीचे अपना नाम भी दिया, सारा ब्योरा दिया कि चंदा दो धंदा लो चल रहा था इस विज्यापन को छापने से मुख्या जो अखबार थे उन्होंने मना कर दिया ये क्या हो रहा है देश में, क्या इस तरीके से elections लड़ी जाएंगी हम लोग क्या कर सकते हैं यहाँ पर देश की democracy को बचाने के लिए इन सब सवालों के जवाब इस वीडियो में जानते हैं और कुछ लोग जिनने अभी भी लगता है कि democracy सुरक्षित है देश में अभी भी या फिर जिनने लगता है कि ताना शाही अच्छी चीज होगी देश के लिए इनके सवालों को भी आंसर करते हैं वीडियो शुरू करने से पहले आप एंसे कई लोगों ने request करी थी इसलिए जो holy discount है दुरुवराथी academy पर उसे चार दिन और extend किया जा रहे अब आप 4 एपरिल तक इस coupon code को इस्तिमाल कर सकते हैं holy 50, flat 50% off पाने के लिए मेरे time management course और मेरे chat GPT course दोनों पर इन QR codes को आप scan कर सकते हैं जिस भी course में आप interested है नहीं तो link इनका नीचे description में भी मिल जाएगा शुरुवात करते हैं अर्विंद केजरिवाल के arrest से ये आजाद भारत के इतिहास में पहली बार है कि कि किसी sitting chief minister को arrest किया गया हो और वो भी तब जब court में कोई गुणा साबित तक नहीं हुआ इससे पहले दिल्ली के education minister मनीश सिसोधिया को arrest किया था दिल्ली के health minister सतेंदर जैन को arrest किया था आम आदमी party के MP संजे सिंग को arrest किया था और ये सब लोग आज भी jail में बंद हैं मनीश सिसोधिया को एक साल से उपर होने को हो रहा है और सतेंदर जैन को तो दो साल होने को हो रहे हैं जेल में बंद रहे सबसे हरानी की बात यह है कि इन में से किसी का भी गुना court में साबित नहीं हुआ है ED का आरोप है कि आम आदमी party के leaders को सौ करोड रुपे की रिश्वत दी गई in exchange of undue benefits दिल्ली की excise policy के तहत लेकिन party की politician आतिशी कहती है कि दो साल से ED और CBI इस case को investigate किये जा रहे हैं 500 से ज़्यादा raid कर चुके हैं 1000 से ज़्यादा witnesses ला चुके हैं अभी तक एक भी सबूत इन्हें नहीं मिला इस चीज़ का जो साबित कर पाए कि आम आदमी party एनके ministers ने कुछ गलत किया हो मनीर सिसोधिया के lawyer ने यही चीज़ बताने की कोशिश करी थी दिल्ली हाई court को कि यहाँ पर कोई money trail नहीं है इस policy से देश की जनता को फायदा हुआ क्योंकि सरकार का revenue बढ़ गया था इस policy की वज़े से जिसको बाद में इस्तिमाल किया जा सकता स्कूल और हस्पताल बनाने के लिए तो सवाल यह उठता है कि अगर कोई सबूत ही नहीं है तो court इन्हें bail क्यों नहीं दे रहा इसके पीछे कारण है PMLA Prevention of Money Laundering Act का कानून specifically कहा जाए तो 2018 में जो इस कानून में amendment करी गई थी मोधी सरकार के दुआरा इस amendment में सरकार ने bail की conditions बदल दी bail लेने को और मुश्किल बना दिया बाकी कानूनों में क्या होता है innocent until proven guilty bail मिलना आपका अधिकार कंसिडर किया जाता है लेकिन PMLA में अब क्या हो गया है guilty until proven innocent आपको तब तक bail नहीं मिलेगी जब तक आप अपने आपको innocent ना साबित करो इसी 2018 की amendment में ED को और ताकत भी दे दी गई थी इन चीजों को अरविंद केजरीवाल ने खुद भी explain किया था अपनी arrest से पहले ED के cases में जमानत क्यों नहीं मिल रही लोगों को अब ये पूरा कानून इनोंने ED में पलट दिया अब इसमें हो गया you are guilty till proved innocent इस कानून में इनोंने ये लिखा है लेकिन बात सिरफ इतनी simple नहीं है दोस्तो अरविंद केजरीवाल के इस arrest के पीछे एक electoral bond घोटाले का भी connection कोट में जो hearing हुई उसके अनुसार अरविंद केजरीवाल को चार लोगों की statements के बल पर arrest किया ED ने उनमें से एक इनसान है सरत चंदर रेड़ी जोकि औरविंदो फार्मा कंपनी के head है 9th November 2022 की बात है कि ED ने रेड़ी को बुलाया था पूछताच के लिए इस alleged liquor scam के case में उन्हें जो statement दी उस दिन वो केजरीवाल के favor में थी लेकिन अगले ही दिन 10 November 2022 को ED इनहें arrest कर लेती है इनकी arrest होने की सिरफ 5 दिन बाद इनकी company औरविंदो फार्मा ने 5 करोड रुपए का चंदा डोनेट किया BJP को electoral bonds के जरिए ये चीज हम जानते हैं electoral bond data को देख कर अब chronology समझ लिजे ये करीब 6 महीने तक जेल में रहते हैं अर्विंद केजरीवाल ने court में कहा कि इन्होंने 9 अलग-अलग statements दी इस 6 महीने के period में जो कि सारी statements केजरीवाल के favor में थी उसके अरेस को ही उसके आद उसके नौ statement सो मेरे खिलाफ में होता लेकिन 25 April 2023 को 6 महीने जेल में रहने के बाद अगली statement जो देते हैं मुकेजरीवाल के खिलाफ होती है अगले ही महीने मई 2023 को ED इन्हे बेल दे देती है और जून 2023 में ये ED के approver बन जाते हैं इस case में और बेल मिलने के करीब 6 महीने बाद इनकी कमपनी 25 करोड रुपे की और डोनेशन करती है BJP को अब देख रहे हो दोस्तों किस लेवल का खेल खेला जा रहा है इलेक्टोरल बॉंड का डेटा हमें बताता है कि टोटल में इनकी कमपनी ने 52 करोड रुपीज की बॉंड खरीदी थी शरत चंद्र रेड़ी की कमपनीयों द्वारा धिया गया भारतिय जनता पाटी के बैंक अकाउंट में पैसा जो बाकी तीन लोग है जिनकी स्टेटमेंट्स की वज़े से अरविंद केजरिवाल को अरेस्ट किया गया जिससे की पार्टी को खतम किया जा सके और दिल्ली और पंजाब की सरकारों को गिराया जा सके एक 8 मिनिट की आडियो रिकॉर्डिंग है इस केस की जब अरविंद केजरिवाल खुद को कोट में डिफेंट कर रहे थे अरविंद केजरिवाल के एरेस्ट पर रियाक्ट करते हुए कॉंग्रेस पॉलिटिशन राहूल गांदी ने कहा डरा हुआ ताना शाह एक मरा हुआ लोगतंत्र बनाना चाहता है मीडिया समेथ सभी संस्थाओं पर कबजा, पार्टियों को तोड़ना, कमपनियों से हफ्ता वसूली, मुख्य विपक्षी दल का अकाउंट फ्रीज करना और अब तो चुने हुए मुख्य मंत्रियों की गिरफतारी भी आम बात हो गई है कॉंग्रेस पार्टी को यहां अलग तरीकों से खतम करने की कोशिश करी जारी है और ये कोशिश भी कई महिनों से जारी है पिछले साल औगस्त के महिने में राहूल गांधी पर एक बहुत ही अजीबो गरीब डीफे मिशन केस किया गया जिसके जरीए उन्हें डिस्कॉलिफाइ करने की कोशिश करी गई थी इस केस की मैंने डीटेल में इस वीडियो में बात करी थी जिसमें सूरत के कोट ने दो साल की सजा सुनाईर राहूल गांधी को वो तो सुप्रीम कोट ने इसे होने से रोक दिया नहीं तो आज के दिन देश की दो सबसे बड़ी उपोजिशन पार्टी इसके टॉप लीडर्स जेल में होते हैं लेकिन अब क्या किया जा रहा है कि उनके बैंक अकाउंट्स को फ्रीज कर दिया गया है इसके पीछे क्या कारेंट दिया जा रहा है इंकम टैक्स डिपार्टमेंट का कहना है कि कॉंग्रेस ने अपने रिटर्न्स फाइल ने किये थे डेडलाइन के टाइम पर इसके लावे एक 31 साल पुराना केस कॉंग्रेस का खोला जा रहा है 1993-1994 का Income Tax Department का कहना है कि वहाँ पर कुछ हुआ था उस समय पर अब हम उसका Penal Charges मांगते हैं और 29 मार्च को IT Department ने 1700 करोड का Notice दिया Congress Party को और सेम दिन रिपोर्ट में आया कि Communist Party पर भी 11 करोड रुपे की Penalty लगा दिया IT Department ने किस कारेंट से क्योंकि उन्होंने पुराना Pen Card यूज किया था हर एक opposition party को इसी तरीके से target किया जा रहा है इस tweet को देखिए TMC Party के candidate साकेद घोकले ने लिखा कि पिछले 72 घंटे में इन्हें 11 अलग-अलग income tax के notice आ गए कुछ तो 77 साल पहले के notice है क्या ऐसे होंगी देश में free और fair elections हालातों को देखकर इस film की आद आती है The Dictator नाम की एक comedy film जो की एक satirical कहानी सुनाती है एक fictional dictator की race जीतने के लिए इस dictator किसी भी हत्मत जाने को तयार है आज जो भी ये सब हो रहा है देश में इसकी ख़बर दुनिया भर में पहुँच रही है दोस्तों पहले जर्मनी की दरफ से statement आई फिर अमेरिका ने statement दी और अब तो United Nations भी कहने लग रहा है वो उमीद करते हैं कि इंडिया में लोग free और fair तरीके से vote कर पाएंगे सब के rights को protect किया जाएगा सरकार के इन कारणामों की वज़े से दुनिया भर में भारत की reputation नीचे गिर रही है कुछ बीजेपी के politicians तो अब openly कह रहे हैं हम 400 से ज्यादा seat लाना चाहते हैं ताकि हम देश का constitution बदल सकें इस खबर को देखो 27 मार्च को शिव सेना ने अपने politician अमोल किर्तिकर को candidate घोशित किया ये हुआ सुभह के 9 बजे और सिरफ एक घंटे बात 10 बजे इन्हें ED का notice आ गया अमोल किर्तिकर जी जैसे उनका नाम घुशित हुआ उनको ED का समन साया ये दबा उतंतर है ये डराने की कोशिस है NCP के लीडर प्रफुल पटेल याद है इन पर एक भारी आरोप लगाया गया था करप्शन केस का बीजेपी के द्वारा आठ महीने पहले इन्होंने लेकिन अपनी पार्टी तोड़ कर बीजेपी की अलाइन्स जोइन कर ली थी और इसका नतीजा क्या हुआ? 29 मार्च की इस ख़बर को देखो जो भी केस CBI ने चलाय था इनके खिलाफ उसे अब बंद कर दिया गया अब मोधी सरकार कहती है कि यहां कोई करप्शन नहीं था ऐसे ही बहुत से और केसिज हैं जैसे कि नवीन जिंदल का केस देखो एक कॉंग्रेस के कैंडिडेट थे इन पर कोल गेट स्कैम का आरोप लगा था लेकिन 25 मार्च को बीजेपी जोइन करते हैं और अचानक से इने बीजेपी गटिकट मिल जाता है यह सब देखने के बाद भी कुछ लोग इतने बेशर्म हैं कि वो फिर भी कहते हैं अरे अगर यह नहीं तो और कौन हालत देख रहे हो देश में क्या हो गई है हालत यह हो गई है कि कोई भी और option यहाँ पर बहतर है देश में elections को fair तरीके से conduct करवाने की responsibility आती है election commission के उपर लेकिन वहाँ अपनी अलग कहानी चल रही है 9th March 2024 को election commissioner अरुन गोयल ने अपनी post से resign कर दिया Chief election commissioner राजीव कुमार का कहना था कि उन्होंने ये इस्तिफा दिया क्योंकि health concerns थे उनको लेकिन the Hindu अखबार के अनुसार उनके पास के जो लोग थे उनका कहना है कि actually मैं अरुन गोयल की जो health थी वो perfect थी कारण इसके पीछे ये बताय जा रहा है कि Chief election commissioner राजीव कुमार और election commissioner अरुन गोयल के बीच में असहमतिया थी अब इसके लावा एक और election commissioner की post खाली पड़ी थी देश में तीन election commissioners होते हैं इनके resignation के बाद दो post खाली हो गई दो नए election commissioners को कैसे appoint किया जाए और कौन appoint करेगा मैंने पिछले वीडियो में आपको बताया था कि मार्च 2023 में पाँच जच constitution बेंस था सुप्रीम कोर्ट का जिनोंने order किया कि election commissioners की appointment होनी चाहिए तीन लोग होई committee के दुआरा प्राइम minister, leader of opposition और chief justice of India लेकिन मोधी सरकार करीब साड़े तीन महीने पहले एक नया कानून लाई यहाँ पर और कहा कि नहीं election commissioners की appointment में chief justice नहीं होंगे हमारी ही सरकार का union minister होगा और प्राइम minister होंगे और एक leader of opposition सही इसके अनुसार दो नए election commissioners appoint किये जाते हैं तीन लोगों की जो committee बनाई गई उसमें थे प्रधानमंत्री मोधी, दूसरे थे home minister अमित्शा और तीसरे थे एक opposition politician अधीर रंजन चौधरी लेकिन इस appointment के वक्त भी proper procedure नहीं follow किया गया अधीर रंजन चौधरी ने कहा कि एक रात पहले उन्हें 212 नामों की list दी गई और meeting से एकदम पहले उन्हें 6 नामों की short list दी गई और उन्हें समय ही नहीं दिया गया जच करने के लिए कि किसे appointment करना चाहिए उनका background क्या है लोगों का उनका experience कितना है उनकी integrity कितनी है प्रधान मंत्री मोदी और अमित्शा ने अपनी मर्जी से इन दो election commissioners को appoint कर दिया सुप्रीम कोट ने अपनी तरफ से जो की actually में 2016 से 21 के बीच में home ministry के अंदर काम करते थे अंडर अमित्शा दूसरे है सुखवीर संधू जो की retired IS officer है और 2014 से लेकर 2023 के बीच में इन्होंने पहले ministry of human resource development में काम किया chair person of NHAI रहे और chief secretary रहे उत्राखंड के क्या इन election commissioners से expect किया जा सकता है कि ये fair तरीके से लोग सभा की elections conduct करवाएंगे ये time ही बताएगा अब हमारे देश में अगर कोई institution सही तरीके से काम नहीं कर रहा है तो जिम्मेदारी judiciary पर आती है लेकिन देश के courts में भी जो कहानी चल रही है वो भी ज्यादा लग नहीं है आठ मार्च को एक बहुत ही shocking case देखने को मिला कैलकटा हाई court के judge अभी जीत गांगोपाधाय ने अपनी position से resign कर दिया और कुछी दिनों बाद formally भारतिये जंता party को join कर लिये इन्होंने खुद admit किया कि resignation से पहले ही इन्होंने बीजेपी को approach किया था और एक recent interview में इन्होंने बताया कि इन्हें बड़ी मुश्किल होती है गांधी और गोटसे के बीच चुनने में ऐसे judges अगर political parties के contact में रहेंगे तो क्या हमारी judiciary को आजाद कहा भी जा सकता है आप ही बताये कोट कचेरी के system में अकसर एक बात बार बार दोहराई जाती है bail is the rule, jail is an exception इसका मतलब है कि bail मिलना अधिकार है लोगों का लेकिन आज के दिन Chief Justice of India कह रहे हैं कि district courts में jail rule बनता जा रहा है lower courts के judges bail देने से जिजक रहे हैं अब कुछ लोग कहेंगे कि अगर देश में हालत सही में इतनी बुरी है तो मैं ये वीडियो कैसे बना पार अगर देश सही में dictatorship की और गिरता जा रहा है तो मेरा मूबंद कैसे नहीं कराया गया भी The print के शेखर गुपता ने भी यही argument उठाया था मेरे पिछले वीडियो के बाद इन सब लोगों के लिए मेरा एक सवाल है स्क्रीन पर इस वीडियो को देखो और मुझे बताओ कि ये गाड़ी तूटी हुई है या सही सलामत है अब कोई भी normal इंसान कहेगा obviously भाई तूटी हुई गाड़ी है लेकिन शेखर गुपता का logic अगर यहां इस्तिमाल किया जाए तो वो कहेंगे देखो गाड़ी में driver बैठा है गाड़ी चल रही है इसका मतलब गाड़ी सही सलामत है कोई sense है इस बात का मेरा मुँबंद नहीं हुआ अभी तक इसकी खुशी मना रहे हो और उनका क्या जिनका मुँबंद अलरड़ी कराया जा चुका है इस news headline को देखिए 6 लोगों को arrest किया गया और 100 से ज़्यादा F.I.R.S कराए गई सिर्फ इसलिए क्योंकि लोग poster चिपका रहे थे मोदी हटाओ देश बचाओ के लेट पवन जैसवाल पर 4 sections के अंडर cases फाइल किये गए सिर्फ इसलिए क्योंकि उन्होंने ये report किया इस school में midday meal के तोर पर बच्चों को नमक के साथ रोटियां खिलाई जा रही है ये एक बहुत बड़ी logical fallacy है जिसे false dilemma कहा जाता है चीजों को जबर्दस्ती black and white बना देना कि या तो देश एक democracy है या फिर एक dictatorship है बीच में कुछ होई नहीं सकता मैंने कभी नहीं कहा था कि देश already 100% dictatorship बन गए मैंने कहा था देश dictatorship की ओर गिर रहा है और अभी भी यही कह रहा हूं ये democracy और dictatorship ये एक spectrum है एक scale है बहुत बड़ा अलग-अलग तरीके हैं जो democracy measure करने के वो भी 0 to 10 के बीच में number देते हैं अलग-अलग terms का इस्तिमाल किया जाता है अगर बहुत अच्छी चल रही है देश में democracy तो fully functional liberal democracy उसके बाद है working democracy खराब है democracy तो flawed democracy उसके बाद deficient democracy उसके बाद electoral autocracy फिर hybrid regime और आखिर में authoritarian regime जो actual dictatorship लोगों को अपनी गाड़ी की इतनी चिंता होती है कि एक छोटा सा scratch या dent भी लग जाता है ना चिलाने लग जाते हैं वो गुस्से में आ जाते हैं और यहाँ democracy की गाड़ी पर ऐसे डेंट मारे हैं इस तरीके से धजिया उड़ा दी गई है इस गाड़ी की कि लोग हैरान है देखकर कि गाड़ी अभी भी चल कैसे पा रही है अगर आप अपने आपको देशभक्त कहते हो रही है लेकिन एक fair level playing field नहीं मिल पा रही है लोगों की आजादी खतम करी जा रही है इस report में लिखा है कि मोधी सरकार ने sedition, defamation और counter-terrorism जैसे कानूनों का इस्तिमाल किया है अपने खिलाफ उठ रही आवाजों को दबाने के लिए और जल्द ही इस list में एक और कानून भी add हो सकता है Broadcasting Services Regulation Bill 2023 के अंदर नए IT rules लाने की कोशिश करी जा रही है इसके अनुसार Broadcasting की एक बहुत broad definition बनाई गई है जिन जिन लोगों का YouTube channel है, Facebook account है, Instagram handle है या WhatsApp channel भी है वो सब Broadcasters की category में आएंगे हर Broadcaster को सरकार के सामने जाकर register करना पड़ेगा और सरकार की एक central evaluation committee होगी जिसको बहुत जादा powers दी गई है Broadcasters सिरफ वही videos या messages भेज सकते हैं लोगों को जो इस committee के दोरा अप्रूफ किये गए हैं except for specific programs exempted by the government इस कानून के तहट सरकार के पास ये भी power होगी कि बिना prior notice के वो YouTubers की equipment को जाकर seize कर ले तो एक बात तो पक्की है कि social media पर भी लोगों की आवाज बंद करने की पूरी तरीके से कोशिश करी जा रही है और जब मेरी आवाज finally पूरी तरीके से बंद हो जाएगी तब क्या जवाब दोगे तब क्या argument बचेगा अरे कोई बोलने वाला ही नहीं बचा इसका मतलब democracy अच्छी चल रही है देश में और इस गलत फैमी में मत रहना कि भी मैं तो सरकार का supporter हूँ मोधी supporter हूँ मेरा कुछ नहीं जा रहा अगर देश dictatorship बन भी जाए तो भी मेरे लिए तो सब अच्छा चलता रही सोनम वांग्चुक भी एक बारी सरकार को support करते थे जब article 370 हटाया गया थे मेरे ख्याल से ये लड़ा के लिए बहुत ही खुशी की बात है वो उसकी हक थी वो उससे वापस मिला है लेकिन जब उनके area में कोई problem आई और उन्होंने अपनी आवाज उठाने की कोशिश करी 21 दिन तक अंशन पर बैठने के बावजूद भी सरकार का मू नहीं खुला dictatorship में एक dictator सिरफ अपने हैंकार अपनी power अपने पैसे से मतलब रखता है उसे जनता की कोई फिकर नहीं होती बहुत से किसान भी सरकार के समर्थक थे लेकिन जब उन्हें पता चला कि उन्हें अपनी मांगे रखने का अधिकार भी नहीं दिया जाएगा सारा मीडिया उन्हें देश द्रोही करके बदनाम करेगा तब उन्हें एहसास हुआ कि डिक्टेटर्शिप का क्या मतलब हो सकता है आप एक स्टूडेंट हो, पेपर लीक होता है, चुप बैठे रहो बढ़ती महंगाई की खिलाफ आपको आवाज उठानी है, आवाज दबा दी जाएगी अपनी डेली लाइफ में किसी भी तरीके का ना इंसाफ अगर आप सह रहे हो, आपके पास कोई आप्शन नहीं बचेगा अपना मू बंद करके चुप बैठे रहने के इलावा बेरोजगारी और महंगाई जैसे मुद्दो पर तो ये चीज हम अलड़ी होते हो देख सकते हैं आउगस 2023 में मिनिस्टर अफ स्टेट जितिंदर सिंग ने पार्लिमेंट को बताया कि 9,60,000 से जाधा Central Government Jobs वेकेंट पड़ी है प्राइवेट जॉब्स की बात करी जाए तो हाइरिंग प्लाटफॉर्म इंडीड ने फेबरेरी के इस साल में बताया कि दिसेंबर 2021 से फ्रेशर जॉब पोस्टिंग्स डिकलाइन होती जा रही है मार्च 2024 की ये रिपोर्ट फ्रेंट लाइन की है आईटी सेक्टर में भी हाइरिंग डिकलाइन देखने को मिल रहा है जॉब्स की सिचुएशन इतनी खराब है कि हर्याना सरकार को दस हजा से जादा कॉंट्रैक्चुल लेबर की नौकरियां एड़र्टाइज करनी पड़ी इसराइल में एक ऐसा देश जो वार जोन बना बैठा है अरयाना के यूथ को वहाँ भेजा जा रहा है सरकार के द्वारा ये हालत है देश में जॉब्स की और महंगाई की तो क्या ही बात करनी पेट्रोल का दाम 90 रुपए से लेकर 110 रुपए तक पहुंच चुक है जैनवरी 2024 की रिपोर्ट बताती है कि यूनाइटि निशन्स का जो फूड प्राइज इंडेक्स है वो ग्लोबल फूड इंफलेशन को माइनस 10.1% पर डालता है यानि दुनिया भर में खाने के प्राइजिस कम हो रहे है लेकिन इंडिया में फूड प्राइज इंडेक्स इ कि पैसे नहीं है अब यह सब सुनने के बाद अभी भी कुछ लोग कहेंगे कि भाई तु सरफ मोधी सरकार के बारे में क्यों बोल रहा है या फिर से एक फाल्तू का आर्गुमेंट इसे एक red herring fallacy कहा जाता है क्या मैं जिन्दा था उस वक्छ जिस समय इंडेरा गांधी ने खाले दबम था लेकिन कल कीème गिनाकर आज की फिके नहीं हो जाएंगे उस वक्त जो हुआ वह बहुत गलत था और इस वक्त जोह हो रहा है वह भी बहुत गलत उसवक्त कुछ लोगों के बहतुर संगर्श की वजह से डेमोकरेसी को बचा लिया गया देश में। लेकिन आज कौन बचाएगा देश को? मीडिया को खरीदा जा चुका है, हर इंस्टिउशन कॉंप्रमाइज हो चुका है, ओपोजिशन लीडर्स का अरेश्ट किया जा चुका है, बचा कौन? बचे हम लोग, देश के लोग, we the people of इंडिया, हम है आखरी उमीद। जैसे एमर्जेंसी के समय में लोगों ने भारी संख्या में अपनी आवाज उठाई थी और उसके बाद जो इलेक्शन्स होई, उसमें इंदरा गांधी को हरा दिया था, उसी जजबे से आज देश की जनता को इस अंडिक्लेर्ड एमर्जेंसी के खिलाफ आवाज उठाने क जरूरत है, अगर आप भारत माता की जै कहते हो, तो भारत माता को बचाने के लिए तयार भी रहो, अगर गांधी जी भगत सिंग नेता जी बोस की रिस्पेक्ट करते हो, तो उनके जैसा जजबा भी लेकर आओ, जो आजादी उन्होंने अपना खून पसीना बहा कर दिलव अगर आप अपनी अवाज नहीं उठा सकते तो इस वीडियो को सौ लोगों को फॉरवर्ड कीजिए, वाटसैप ग्रूप्स पर इंडिविज्वली, फेस्बुक पर ट्विटर पर इंस्टाग्राम पर हमारा मिशन है इस खबर को देश के कोने कोने तक पहुचाना, देश क हर एक वोटर तक पहुचाना, स्टेप टू, वोट करना मत भूलिये, इस पार कोई एक्स्क्यूज नहीं चलेगा क्योंकि एक एक वोट सिर्फ फरक पड़ता है, चेक कीजिए आपकी कॉन्स्टिटुएंसी में कब है वोटिंग, अगर आप देश के बाहर होंगे तो आज जाए वोट करने, क्योंकि इस बार सब कुछ दाओ पर है, इस लिंक पर जाएए, ये लिंक डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, चेक करने के लिए कि आप वोटिंग के लिए अल्रेडी रजिस्टर्ड है या नहीं, अगर आपका नाम इस लिस्ट में नहीं आता, इसका मतलब आप वोटिंग के लिए रजिस्टर्ड नहीं है, वोटर रजिस्टरेशन कंप्लीट करने के लिए इस लिंक पर जाएए, ये भी नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, स्टेप थ्री, अपने आस पास लोगों तक बात पहुंचाईए, क्या आप जानते हैं, देश में 30-35% eligible voters, वोट डालने ही नहीं जाते हैं, अपने परिवार में लोगों को कंविंस कीजी, अपने दोस्तों को बताईए, अपने मोहले में लोगों को कंविंस कीजी, जिस कर सकते हैं वोट करने के लिए, ये मत सोचना की मैं अकेला क्या कर सकता हूँ, जैसा क्रिश्न गीता में कहते हैं, फल की चिंता मत करो, जो तुम्हारा कर्म है, वो कर्म करो, इस वीडियो को देखने वाला गर हर एक इनसान, बस ये ठान लेक की अगले 20 दिन तक मैं रोज 5 लोगों को जाकर इसके बारे में बताऊंगा, उसी से ही काम बन जाएगा, हमें एक करोड से ज्यादा लोग हैं इस यूट्यूब चैनल से जुड़े हुए, एक इनसान को सिरफ 100 लोगों को रीच आउट करना है, और इस तरीके से हम देश के कोने कोने तक सारे 100 करोड बिश्वास का सब कीचट हट जाए, तो इन चार चीजों को याद रखना, अपनी आवाज उठानी है, वोट करना है, दूसरों को वोट करवाना है, और हसना और प्यार फैलाना है, बस इतनी सी जरूरत है, हम देश को बचा सकते हैं, हम देश को बचाएंगे, इनकलाब जि हमन्यों का सकते हैं, हम दो एिन को युँ मि वर सब कर देऊच किवासी आए, जूसरों किवे में आए, यह हम दुग हम मैं हम दो जूरत है फैलानी है, भलत हैज canyon करेखनवर सरह को पै students, Cent Kalin, मुझा है है, तो झार हैं इनकला है झाल झाल